दोस्तों, आज हम consultation के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं उसके बारे में थोड़ा रोशनी डालेंगे कि consultation करके हम क्या-क्या फ़ायदा उठा सकते हैं और हम किस-किस नुकसान से बच सकते हैं। तो मेरे साथ इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें, जिससे मैं आपको पूरी जानकारी दे पाऊँ। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम tattoo बनवाना चाहते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि हमें बनवाना क्या है और हमें कौन सा tattoo सूट करेगा और किस तरह लगेगा, कैसा लगेगा। दोस्तों, कई बार हम tattoo स्टूडियो पर tattoo बनवाने के लिए डायरेक्ट चले जाते हैं और हम किसी तरह की कोई consultation कहीं से नहीं लेते, ना ही हमें पता होता कि हमें क्या बनवाना है और वो डिज़ाइन कैसा लगेगा, किस तरह का लगेगा, हमें क्या बनवाना चाहिए। तो इन सब से बचने के लिए आप एक छोटी सी consultation किसी tattoo artist के साथ रख सकते हैं। एक छोटी सी फ़ीस पे करके आप अपनी consultation बुक कर सकते हैं। हम बिना कंसल्ट के tattoo बनवाते हैं तो हमें कवर अप कराने की ज़रूरत पड़ जाती है, या हम डायरेक्ट किसी भी tattoo artist के पास चले जाते हैं तो हमें इसके जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो होते हैं कवर अप के रूप में। तो जब भी कोई tattoo बनवाएं तो अपना consultation पहले बुक करें और tattoo artist से कंसल्ट करें और उस डिज़ाइन के बारे में सलाह मशवरा ज़रूर करें। इससे आपको बहुत फ़ायदे होंगे, किसी तरह का नुकसान होने से आप बच जाएंगे, किसी भी तरह की होने वाली परेशानी से आप बच जाएंगे। दोस्तों, tattoo बनवाने में किसी भी तरह की जल्दबाजी ना करें और हो सके तो किसी अच्छे और अनुभवी tattoo artist से कंसल्ट ज़रूर करें। इससे आपको tattoo डिज़ाइन समझने में आसानी होगी और आपको क्या बनवाना है ये आपकी समझ में आ जाएगा। दोस्तों, एक छोटी सी फ़ीस देकर आप किसी भी अच्छे tattoo artist, अनुभवी tattoo artist से कंसल्ट कर सकते हैं और किसी भी डिज़ाइन के बारे में सलाह मशवरा कर सकते हैं। इससे आप किसी भी तरह के होने वाले नुकसान से बच सकते हैं, जैसे कि कवर अप tattoo कराने की नौबत आती है, वो आपके साथ नहीं आएगी और आप एक अच्छा tattoo बनवाकर खुश रह सकते हैं। दोस्तों, consultation करने के कई फ़ायदे होते हैं कि आप किसी भी tattoo को बनवाने में जल्दबाजी नहीं करते और अपने लिए कोई भी डिज़ाइन सोच समझ कर फाइनल करते हैं और कोई भी artist आपको एक अच्छी सलाह देगा जिससे कि आप जल्दबाजी करने से बच जाते हैं और आपको पूरी ज़िंदगी पछतावा नहीं करना पड़ता। तो दोस्तों, consultation की महत्वता को समझें और किसी भी tattoo artist के पास कंसल्ट करके ही जाएं, इससे आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी। दोस्तों, इंटरनेट पर आप जितने भी tattoo देखते हैं, जो बहुत बड़े-बड़े tattoo होते हैं, बहुत अच्छे-अच्छे थ्री डी टाइप के tattoo होते हैं, वो सभी tattoo पहले कंसल्ट करके, डिज़ाइन फाइनल करके, सलाह मशवरा करके बनाए जाते हैं, वो ऐसे डायरेक्ट नहीं बनते। तो दोस्तों, consultation लेना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप कोई भी tattoo बनवाने जाएं तो पहले कंसल्ट करें। हो सकता है tattoo artist आपको कोई कस्टम डिज़ाइन दिखाए या आपको अच्छी सलाह दे। कोई कंसल्ट करने से आप जल्दबाजी से बच जाते हैं और अपने साथ होने वाले किसी भी तरह के नुकसान या परेशानी से भी बच जाते हैं। इस बात का ध्यान रखें, जल्दबाजी हमेशा नुकसानदायक होती है, तो जल्दबाजी ना करें और consultation लेकर ही जाएं। पैसे बचाने के चक्कर में consultation को इग्नोर ना करें, ये आपके भविष्य के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। कोई भी tattoo Banwane Se Pehle उस डिज़ाइन के बारे में कंसल्ट ज़रूर करें। इससे आपको और artist को इस उस डिज़ाइन के बारे में बहुत अच्छे से जानकारी होगी और वो डिज़ाइन भी बहुत अच्छा बनेगा। आप अच्छे से केयर कर पाएंगे, उसके होने वाले नुकसान, उसके होने वाले फ़ायदों के बारे में जानकारी ले सकेंगे। दोस्तों, एक छोटा सा consultation आपको बहुत बड़े नुकसान से बचा सकता है। कई बार कुछ लोग बिना consultation के ही tattoo बनवा लेते हैं और बाद में बहुत ही पछतावा करते हैं। कई बार उनको कवर अप कराने की ज़रूरत पड़ जाती है, जो कि बाद में बहुत ही गंदा दिखता है। तो दोस्तों, आप ऐसे होने वाले नुकसान से बचने के लिए consultation लेकर ही जाएं और किसी भी tattoo artist से पहले सलाह मशवरा करें, उसके बाद ही कोई tattoo बनवाएं। इससे आप किसी भी तरह की जल्दबाजी से बच जाएंगे और किसी भी तरह के होने वाले नुकसान से भी बच जाएंगे। इस बात का ध्यान रखें, एक छोटा सा consultation आपको बहुत बड़ी परेशानी से बचा सकता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको आगे शेयर करें, जिससे कि आप और आपके जानने वाले किसी भी तरह की परेशानी से बच सकें। धन्यवाद।